नमस्कार आप सबी का स्वागत है बिलवाडा लोकवानी में चंदन बाला महिला मंडल द्वारा आगामी अंतराश्ट्री महिला दिवस पर विशेश चर्चा के दौरान आज कलेंडर विमोचन अनेक कारिक्रम आयोजित किये गए जानकारी के अनुसार कोटा रोड इस्थित यश्वी आरबावन में चंदन बाला महिला मंडल द्वारा आगामी अंतराश्ट्री महिला दिवस को लेकर शुकरवार को महिला इसने मिलन पर विशेश चर्चा के दौरान पर्यावरन का संदेश दिया वे गंबले वे तुल्सी के पौदे वित्रित किये वहीं पदादिक सबसे पहले तो मैं सभी का दन्यवाद देना चाहूंगी हमारी महिला इन सब इखटी हुई है यहाँ पर चंदन बाला महिला मंडल अंबेश से और आज हमने अंतराश्ट्री महिला दिवस को देखते वे भी एक कालप्रम किया है और स्ने मिलान फ्रखा है हमने इस के इसमी हमने हमने बहुत सरे पर्यावरण को पचाने के लिए हमने गंले वित्रित किये हैं जिससे पर्यावरण शुद्र मिश्व महिला दिवस आखे आप महिलां के नाम क्या सुन्देश दिना चाहेंगे मैं यही कहना चाहूँगी, मैं खुदे का धीवक्तम हूँ, हमें यही कहना चाहूँगी, कि सभी महिला आगे से आगे बढ़े और ताजीव करें, दर से खाहर निकलें, काम करें, अपने पैरों पे खड़ी हो. मैला मंडल ने आज मैला दिवस के जो प्रोग्राम किया, उसमें तपस्वी बेन का स्वागत भी हुआ, सभी भामावशाओं का बुलाया, उनका भी उनने स्वागत किया, और कुछ दार में गैम भी रखे, और आज जो मैला इखटी हुई है, उसमें एक नहीं जागरती, एक नहीं चेतना पेदा करने के लिए, काफी लोगों ने अपने मुँसे उनने धर्म के बारे में संबोध दन भी दिया, तो मैलाओं में थोड़ी एक जागरती आएगी धर्म के प्रती, और ऐसे आयोजन साल में कम से कम एक दो बार तो होते ही चाहिए, या होते रहने चाहिए हम लाते हैं ब्रेकिंग न्यूज आपके लिए हर दिन कभी भी कहीं भी देखे ताजा खबरे आपके मुबाइल पर देखे न्यूज वीडियो किसी भी टाइम हमारे साथ जुड़े रहे और डाउनलोड करे बिल्वाडा लोपानी एप अवेलेबल ओन प्लेस स्टोर, डाउनलोड नाओ और सब्सक्राइब करना ना भूले आपका अपना बिल्वाडा लोपानी यूट्यूब चैनल